अभी जो हम लोग टूर करके आए बेलगांव के नज़दीक में जो चंदगढ़ था, वो मेरे वाइफ का एक्चुअली वो तालुका है, गांव है। उसके ठीक दस किलोमीटर के पास मेरे वाइफ का घर है। तो हम जो सीके किंग की जो टीम बना के हम गए थे, तो वहाँ पे हमने तीन मैचेस खेले, एक पूरा सीरीज़ खेला। पहले दस ओवर का एक मैच खेला, फिर आठ ओवर का और फिर पाँच ओवर का। तो जो आ, मेरे पुराने कस्टमर थे नितेश गा, गावड़े करके, तो उनसे बात हुई थी कुछ महीनों पहले और वो उसी गांव के निकले। तो वो गोवा में जॉब करते हैं और वहाँ पे आ, रहते हैं, मतलब चंदगढ़ में वो रहते हैं। तो चंदगढ़ ये जो तालुका है ये बेलगांव से सिर्फ एक घंटे की दूरी पे है। तो हम लोग यहाँ से थाने से थाने से हम लोग ने ट्रेन पकड़ा और बेलगांव उतरे और बेलगांव से फिर हमने बस की, एसटी बस थी, लाल परी जिसको बोलते हैं, और फिर हम चंदगढ़ में उतरे। चंदगढ़ में जो होटल हमने बुक किया था वो काफ़ी अच्छा था होटल, रूम्स काफ़ी अच्छे थे, क्लीन थे, नया नया ही होटल था और तीन रूम टोटल हमने बुक किए थे, तो बहुत अच्छा था वो होटल। और फिर सुबह सुबह हम लोग जैसे आए वैसे हम लोग रेडी होके हम लोग मैच के लिए निकल गए। तो हमने जब भी हम बेलगांव में हम लोग जो जब उतरे तभी हमने सिर्फ एक हल्का सा नाश्ता किया था। उसके बाद में हम लोग ने नाश्ता वगैरह ब्रेकफास्ट वगैरह कुछ किया नहीं और डायरेक्टली हम लोग वो सीरीज़ खेलने निकल गए। तो जो मेरे वाइफ का घर है तो वो एक दस बारह किलोमीटर की दूरी पे था। तो वहाँ पे सब खाना पीना बना के रेडी था डेढ़ दो बजे। और हमारा प्लान ये था कि हम सिर्फ एक पहला मैच खेल के वहाँ पे खाना खा के फिर वापस यहाँ पे ग्राउंड पे आएंगे। लेकिन सिचुएशन ही ऐसा हो गया कि हमने कुछ खाना नहीं खाया और एक के बाद एक मैच खेलते चले गए। तो पहला मैच दस ओवर का जो था उसमें 144 रन्स हमने किए हमारी टीम ने, सीके किंग इलेवन ने काफ़ी अच्छी बैटिंग की सब लोग ने। और मुझे मोंटी की बैटिंग बहुत अच्छी लगी और 10 बॉल में कुछ 37 के आसपास उसने स्कोर किया। योगेश ने ऑफ साइड में बहुत अच्छा सिक्स मारा। इसके बाद में हमारे पास एक्चुअली बॉलर्स की कमी थी, तो टोटल 11 ही हम लोग गए थे। स्क्वाड पूरा 14 लोग का था लेकिन 11 ही बन पाए।
ऑफिस के प्रॉब्लम थे, कुछ पर्सनल प्रॉब्लम आ गई थी, तो पांच अच्छे प्लेयर आ नहीं पाए, तो हम लोग सिर्फ ग्यारह ही प्लेयर्स थे। सेकेंड मैच काफ़ी अच्छा हुआ, एक रन से हम लोग जीते। और थर्ड मैच सिर्फ पाँच ओवर का था, तो वो भी हम कुछ बीस बाईस रन से हम लोग कुछ जीते। लेकिन जो हमारे जो दोस्त थे, नितेश गावड़े थे, जो पुराने हमारे कस्टमर थे, उन्होंने यूट्यूब लाइव रखा था, तो ये हमारे लिए एकदम सरप्राइजिंग था। इसके बाद में हम लोग डायरेक्टली फिर वो जो हमने ट्रैक्स की थी गांव में, वहाँ पे ट्रैक्स करते हैं, तो वो ट्रैक्स पकड़ के हम लोग डायरेक्टली शाम के टाइम पे साढ़े पाँच पौने छः बजे हम लोग मेरे वाइफ के घर वहाँ पे पहुँचे। सब लोगों ने अच्छा खाना किया और सब लोगों ने, तो नॉनवेज था खाना, और मैं वेज हूँ एक्चुअली। तो उनका जब खाना ख़त्म हुआ तभी मैंने खाना खाया और पूरी रात हो चुकी थी। लेकिन एक बात जो मैंने और सबने सब लोगों ने मिस की कि वो सातवने जो गांव है वहाँ पे रवळनाथ मंदिर का आ, मतलब जो मंदिर था वो नया नया बना था, एक साल में ही वो मंदिर नया बन गया था और रात की वजह से हम लोग वो देख नहीं पाए। और जो हमारा जो ट्रैक्स वाला भी था वो भी जल्दी जल्दी कर रहा था, तो हम वो देख नहीं पाए। और फिर वहाँ से डायरेक्टली हम लोग होटल के लिए चले गए। चंदगढ़ में आ, हमारा होटल था। तो नेक्स्ट डे हम लोग डायरेक्टली फिर हम नौ बजे आ, हम लोग एसटी स्टैंड चले गए, चंदगढ़ के एसटी स्टैंड पे। और वहाँ पे कुछ साढ़े नौ बजे का बस था गोवा के लिए, तो हम फिर वहाँ से गोवा चले गए। तो जो हमें घूमना था एक्चुअली गांव, वो हो नहीं पाया। आठ तारीख को हम लोग आए यहाँ से, हमने सात तारीख को थाने से हमने ट्रेन पकड़ी थी और आठ तारीख को हम लोग बेलगांव पहुँचे। फिर बेलगांव से हम लोग चंदगढ़ आए। उसी दिन उसी दिन ग्यारह बजे साढ़े ग्यारह बजे मैच शुरू हुई। मैच के बाद हम लोग वहाँ पे गए, खाना खाने गए मेरी वाइफ के यहाँ पे, और फिर वहाँ से हम लोग डायरेक्ट होटल पे गए। इसके बाद में हम लोग गोवा के लिए चले गए और गोवा में हमने जो मैच खेला, सीरीज़ खेली, वहाँ पे पिच एकदम ख़राब था। आ, मतलब वो पिच ही नहीं था पूरा, मतलब वो एक्चुअली पिच कबड्डी का था, वॉलीबॉल का था, और वहाँ पे छोटे छोटे बहुत सारे पत्थर थे। तो वहाँ पे हमको तो पहले समझ में नहीं आया कि पिच है कहाँ पे, जब भी हम ग्राउंड पे आए तो फिर उन्होंने थोड़ा सा वो पत्तियाँ लेके, झाड़ की पत्तियाँ लेके वो पिच साफ किया और हम लोग टॉस जीत गए।
टॉस जीतने के बाद मैंने बैटिंग ही लिया, क्योंकि होम ग्राउंड पे कभी भी मैं समझता हूँ कि कभी भी अगर मैच खेलने जाए किसी दूसरे के होम ग्राउंड पे तो वहाँ पे पहली बैटिंग लेना बहुत ज़रूरी है। तो हमारे कुछ नब्बे के आसपास रन हुए और फिर उनको हमने ऑल आउट कर दिया। तो ये काफ़ी अच्छा रहा। उसके बाद में हमने गोवा में बहुत इंजॉय किया और काफ़ी मज़ा आया गोवा में। और उसके बाद में हम लोग वापस यहाँ पे थाने में आ गए। ये एक्चुअली बैट है मेरा, तो फ्लैट ब्लेड है और इसकी अभी आ, जो हालत है और इससे अभी शॉट्स नहीं जा रहे इस बैट से। तो मुझे अभी योगेश जो है, योगेश गंबे हमारी टीम का मेन प्लेयर, तो उससे एक मुझे एक रिटर्न बैट लेनी है। मैंने उसको एक बैट दी थी और उसके ऊपर वो सीके किंग का जो स्टिकर है उसके नीचे मेरा नाम है तुषार करके, सीके किंग इलेवन की बैट है, वो स्टिकर जो है वो सीके किंग इलेवन का है और उसके नीचे मेरा नाम लिखा हुआ है। तो पता नहीं अभी योगेश ने वो बैट किसको दी है, तो खुद यूज़ कर रहा है या उसने वो नाम हटा दिया। नाम हटा दिया तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, तो वो बैट मुझे अभी वापस लेनी है। अभी इस बैट में प्रॉब्लम ये है कि आ, हमारे एक टीममेट ने ये बैट नीचे से बॉटम से क्रैक कर दी थी, तो मेरे ही बॉलिंग पे, तो मैंने यॉर्कर बॉल डाला था और उसने ज़ोर से नीचे पटक दी बैट। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो तो ये बैट है ना, यहाँ से क्रैक गई थी, तो ये पूरी यहाँ तक क्रैक थी, इतनी बड़ी क्रैक थी, लेकिन इसको मैंने भर दिया है। ये जो आप देख रहे हैं ये भूसा और फेविकॉल से मैंने इसको भर दिया और मैंने थ्रेडिंग करवा दिया इस बैट को। लेकिन दिक्कत ये हो गई कि इससे अभी उतने शॉट्स नहीं जा रहे जितना जाने चाहिए थे, आ, क्योंकि एक बार आपका बैट नीचे से अगर क्रैक हो गया तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो आ, फिर अभी मुझे अभी कोई चॉइस नहीं है, तो योगेश को जो मैंने बैट दी थी वो वापस अभी मुझे लेना ही पड़ेगा। तो देखते हैं, अभी योगेश तो रोहा गया है, वहाँ पे उसके लीग मैचेस है, तो वहाँ से जब भी आएगा तभी उससे बैट लूँगा, उसको थोड़ा सा मनाना पड़ेगा। पता नहीं अभी वापस देगा कि नहीं देगा, लेकिन मुझे पता है कि वो वापस देगा बैट। अभी इस बैट की खासियत ये थी कि ये जो बैट है ये अभी इसका वेट 934 ग्राम है ओनली। तो ये मेरी सबसे मनपसंद बैट थी, फ्लैट ब्लेड है ये बैट। अभी नया जो बॉल जब भी बॉलर बॉल करते हैं, बॉल और डालते हैं, तभी उस टाइम पे ये बैट ले नहीं रही है। तो इसकी वजह से अभी मुझे नए बैट की ज़रूरत है। एक्चुअली जो योगेश को बैट दी है मैंने, वो फ्लैट ब्लेड की है। वैसे तो सेमी अपर के तो बहुत सारे बैट्स हैं, सेमी अपर से मुझे नहीं होता है खेलना, तो अभी योगेश से मैं फ्लैट ब्लेड ही जो मैंने दिए उसको बैट, वो मैं वापस लूँगा। तो देखते हैं अभी योगेश कब आता है और कभी मैं बैट लेता हूँ। अभी ये कैप्स भी जो सीके किंग की जो कैप्स है वो भी अभी ख़त्म होने के लिए आई है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह बीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, तो टोटल अट्ठाईस कैप बची है। तो इसके बाद मैं मैं अभी सीके किंग के नाम से नहीं करूँगा, डबल ए के नाम से करूँगा। हमारी जो डबल ए वॉरियर की जो बैट्स रहती हैं, जो लोगो है डबल ए वॉरियर का, वो सिर्फ इस कैप पे आएगा। तो हाँ, और कलर भी थोड़ा चेंजेस होगा। तो दो कलर मैंने ये किए थे और क्वालिटी इस कैप की बहुत सही थी, तो बहुत लोगों ने अप्रिशिएट किया ये कैप। तो मेरे पास आ, ये दो कलर मैंने किए थे, ये ब्लू ऑरेंज और ग्रे ग्रीन। तो जितने भी अभी हमने टूर्नामेंट खेले हैं तो उसमें मैंने ये ग्रे ग्रीन की ही कैप मैंने पहनी थी, ये वाली कैप। तो ये तो नई कैप है, लेकिन जो मेरी कैप है वो अभी मेरे बैग में है। तो यही कलर की ये कैप मैंने हर एक टूर्नामेंट में मैंने पहनी और काफ़ी लकी साबित हुई। तो यही कैप मैंने हर एक टूर्नामेंट में मैंने पहनी और हर एक टूर्नामेंट हम लोग जीते। तो ये कलर, ये कैप मेरे लिए काफ़ी लकी है। तो लेकिन जो अभी ऑरेंज ब्लू कलर है वो भी मेरी कैप है, तो उसको भी मैं यूज़ करूँगा, लेकिन उसको बहुत कम यूज़ किया है मैंने। तो अभी जब भी गए थे चंदगढ़ गोवा गए थे, तभी मैंने मोंटी को दी थी कैप, क्योंकि वो लाना भूल गया था। तो मेरी वो एक ऑरेंज ब्लू जो कैप है वो उसके पास है। ग्रिप्स भी आ चुके हैं। तो ये अभी जो थिक ग्रिप है ये भी मैंने पांच मंगाए हैं। तो पांचवा कहाँ पे, पांचवा तो यहाँ पे होगा वहीं पे तो, लेकिन ये पांच मैंने मंगाए हैं। हाँ, ये पांच है, ये पांच मैंने मंगाए हैं क्योंकि एक दो तीन कस्टमर है उनको ये बड़े वाले जो रिंग है वो चाहिए। और ये पतले जो रिंग ग्रिप है ये ज़्यादा मंगवाए इस टाइम पे मैंने, तो ये सारे हैं ग्रिप्स और प्लेन के भी बहुत सारे ग्रिप्स हैं। तो अभी के लिए तो इतने ही है मेरे पास अभी, लेकिन ये जल्दी अभी ये अभी जो नया स्टॉक अभी आने वाला है उसके लिए सब ये यूज़ हो जाएंगे। तो ये बैट्स हैं कुछ जो गोवा के लिए निकलने वाले हैं। बाद में ये शायद मध्य प्रदेश कहीं पे जाने वाली है ये बैट। ये तीनों आर्मी एडिशन एक्स बैट है, ये भी आर्मी एडिशन एक्स है, ये भी आर्मी एडिशन एक्स बैट है, ये भी आर्मी एडिशन एक्स बैट है। तो ये जो सर है ये रिपीट कस्टमर है हमारे, ये ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, तो इंडिया में इनकी डिलीवरी है बैट की। तो ये अभी बैट इंडिया, ये तीनों के तीनों बैट इंडिया जाने वाले, लेकिन ये बाद में ये ऑस्ट्रेलिया जाने वाले ये बैट। तो तीनों अभी ग्रिप जो थे ख़त्म हो चुके थे, तो इसके लिए मैंने ये ग्रिप अभी मंगाया है। तो ये फर्स्ट व्लॉग था मेरा, तो आप सरप्राइज़ भी हो, हो चुके होंगे क्योंकि मैंने कभी भी ये स्पेक पहना नहीं था। तो आज व्लॉग में मैंने स्पेक आपको दिखा दिया है, तो मुझे थोड़ा नंबर भी है, तो लेकिन मैं बैटिंग जब भी करता हूँ उस टाइम पे मैं कभी यूज़ करता हूँ, कभी निकाल देता हूँ प्रैक्टिस के टाइम पे, लेकिन मैच के टाइम पे मैं ये चश्मा को निकाल ही देता हूँ, क्योंकि फिर थोड़ा सा अगर बाउंसर वगैरह आया तो फिर दिखता नहीं है बॉल, तो थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ता है, तो कोई बात नहीं। तो आज का ये जो पहला व्लॉग था आपको कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताइए। और सेकंड व्लॉग में देखेंगे योगेश, सेकंड या थर्ड व्लॉग में आप देखेंगे तो योगेश को थोड़ा सा मैं मनाऊंगा बैट देने के लिए, तो देखेंगे वो बैट देता है कि नहीं। तो ck king 11 की फ्लैट ब्लेड है उसके पास में, मेरी ही बैट है, तो वो मैं वापस लूँगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही, और मैं मिलता हूँ आपको एक अगले वीडियो में एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद।